आइए देखते हैं आज का महत्वपूर्ण वास्तु विषय एक्सपर्ट सत्येंद्र गौतम जी के साथ।
किसी भी जगह का जब हम वास्तु करते हैं तो सबसे पहले उस जगह की North डायरेक्शन कहाँ है इसके बारे में हम पता लगाते हैं और North डायरेक्शन को लोकेट करने के लिए हम Magnetic Compass का यूज़ करते हैं। जब उस जगह की North डायरेक्शन को हम Magnetic Compass से पता लगा लेते हैं तो इसको हम उसके नक्शे पे प्लॉट करते हैं North डायरेक्शन को, और उसके बाद बाकी अन्य दिशाओं को नक्शे पे प्लॉट करके उस जगह का वास्तु किया जाता है। अगर आप Magnetic Compass को सही तरीके से यूज़ करना जानते हैं तब तो ठीक है, अन्यथा इससे जो आप North डायरेक्शन का पता लगाएँगे उसमें कुछ ना कुछ गलती होगी, और अगर आपके प्लॉट का या जगह का North डायरेक्शन ही आपने गलत लोकेट करा तो उससे जो वास्तु होगा वो भी गलत ही होगा। इसलिए Magnetic Compass का सही तरीके से यूज़ करना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही क्रिटिकल है। आज मैं आपको पाँच ऐसे क्रिटिकल नियमों के बता, बारे में बताऊँगा जिसका संबंध Magnetic Compass से है, और उसमें जो चार क्रिटिकल नियम हैं उनका संबंध है कि इसको कैसे यूज़ करना है, किन बातों का ध्यान रखना है और आ, क्या हमें सावधानी बरतनी है। और पाँचवें नियम का संबंध है कि अगर एक प्लॉट का हमें North डायरेक्शन Magnetic Compass से लोकेट करना है या पता करना है तो क्या सिर्फ उसके सेंटर में Magnetic Compass को रख के North पता करना सफिशिएंट है, पर्याप्त है, या प्लॉट की कुछ अन्य जगहों पर भी हमें Magnetic Compass रख के North को लोकेट करना है, जिससे जो एरर हैं, जो त्रुटियाँ हैं, जो गलतियाँ हैं North को लोकेट करने में वो पूरी तरह से एलिमिनेट हो जाएँ और उस प्लॉट का जो North लोकेट हो वो 100% एक्यूरेट हो। तो ये पाँच नियमों को आज हम इस वीडियो में डिटेल में समझेंगे। पहले हम जो क्रिटिकल नियम हमारा पहला है उसके बारे में हम बात करते हैं। देखिए, Magnetic Compass एक magnetic field को रिप्रेजेंट करता है और इसको जब हम North डायरेक्शन पता करते समय किसी प्लॉट के ज़मीन या फर्श पे डायरेक्टली रखते हैं तो इसका जो magnetic field है वो डिस्टर्ब होता है और मैग्नेटिक निडल जो North को पॉइंट करती है वो एक्यूरेट North नहीं होता, उसमें कुछ ना कुछ गलती, एरर या कमी होती है। तो हमें ये सुनिश्चित करना है कि Magnetic Compass को हम उस तरह के सरफेस पे रखें जो इसका बैड कंडक्टर हो, जैसे लकड़ी। हमें Magnetic Compass को लकड़ी के सरफेस पे ही रखना है। अगर आप एक प्लॉट का North डायरेक्शन निकालना चाहते हैं तो उसके सेंटर में आप लकड़ी का स्टूल रख सकते हैं, लकड़ी की कोई टेबल रख सकते हैं, चेयर रख सकते हैं, कोई पटरा रख सकते हैं। आप लकड़ी की कोई ट्रे भी रख सकते हैं। आप जो प्लॉट का सेंटर पॉइंट है उसमें आप इस तरह के लकड़ी का एक ट्रे सेंटर में रखिए और इसके ऊपर आप Magnetic Compass को रख के आप North डायरेक्शन का पता लगाइए या लोकेट करिए। इससे इसका magnetic field बिल्कुल भी डिस्टर्ब नहीं होगा और जो निडल North को रिप्रेजेंट करेगी या North को जो बताएगी या लोकेट करेगी वो परफेक्ट North होगा। तो आपको इस बात का ध्यान रखना है कि प्लॉट में आपको सीधा जमीन या फर्श पे Magnetic Compass को नहीं रखना है। दूसरा, जो व्यक्ति Magnetic Compass का यूज कर रहा है, जैसे कि इसमें magnetic field है, तो उस व्यक्ति के शरीर में कोई भी मेटेलिक चीजें नहीं होनी चाहिए। जैसे उसके पॉकेट में घर की चाबियाँ हैं तो उसको निकाल देनी है, गाड़ी की चाबी पॉकेट में नहीं होनी चाहिए। अगर कोई रिस्ट वॉच पहनी है तो ये भी जो Magnetic Compass के magnetic field को ये डिस्टर्ब करेगी, तो रिस्ट वॉच भी आपको नहीं पहननी है। अगर आपने कोई लॉकेट पहना है या आपने कोई अंगूठी पहनी है तो ये भी आपको उतारनी है। कहने का अर्थ यह है कि जो व्यक्ति Magnetic Compass को यूज कर रहा है उसको कोई भी मेटल की चीजें अपने शरीर पर नहीं पहननी है। तीसरा क्रिटिकल नियम यह है कि जब भी हम Magnetic Compass को यूज करते हैं तो अक्सर हम देखते हैं कि इस पे हल्की फुल्की डस्ट है, तो हम उस डस्ट को सूखे कपड़े या रुमाल से साफ कर देते हैं। जैसे अगर इसमें ये आप डस्ट देख रहे हैं, इसको मैं सूखे कपड़े से साफ करूँगा तभी नॉर्मली स्वाभाविक है कि तभी मैं इसको यूज करूँगा। यही सबसे बड़ी यहाँ गलती है। जब हम सूखे रुमाल से डस्ट को साफ करते हैं तो यहाँ पे फ्रिक्शन से एनर्जी क्रिएट होती है। ये जो ग्लास कवर है, इससे जो मैग्नेटिक नीडल है वो ग्लास कवर की तरफ झुक जाती है, ऊपर की तरफ आती है, उससे चिपक जाती है, तो इससे भी North एग्जैक्ट लोकेट नहीं होता है। तो इसके समाधान के लिए अगर आपके Magnetic Compass के ऊपर कोई डस्ट वगैरह है तो आप हल्का गीला रुमाल या कपड़ा करके उससे आपको इस सरफेस पहुँचना पहुँचना है, ना कि एक सूखे रुमाल या कपड़े से आपको इसका जो ग्लास कवर है उसको आपको पोंछना है। तो ये आपको ध्यान रखना है। अब हम चौथे नियम के बारे में बात करते हैं। जब भी आप Magnetic Compass को लकड़ी के सरफेस पर रखेंगे तो वो लकड़ी का जो सरफेस है वो फ्लैट होना चाहिए, समतल होना चाहिए या लेवल्ड होना चाहिए। अगर वो टेबल आप लकड़ी की यूज कर रहे हैं या पटरा यूज कर रहे हैं, वो हिलता हुआ नहीं होना चाहिए। उसके नीचे जो सतह है, जो ज़मीन है या जो फर्श है, वो बिल्कुल फ्लैट सरफेस लेवल्ड होना चाहिए। अगर थोड़ा सा भी हिल रहा है तो आपको उसको एडजस्ट करके इस तरह से टेबल या पटरे को फिक्स करना है कि वो ना हिले, और जो सतह है टेबल का, अगर आप उस पर Magnetic Compass रख रहे हैं या पटरे पे, वो सतह ना तो एक तरफ झुका हुआ हो ना ही वो कहीं टिल्टेड हो, बिल्कुल वो स्ट्रेट हो, बिल्कुल वो लेवल्ड हो। उसके बाद ही North डायरेक्शन जब आप Magnetic Compass से किसी भी प्लॉट का लोकेट करेंगे या पता करेंगे तो परफेक्ट आपको North मिलेगा। तो ये चार क्रिटिकल नियम आपको पालन करने हैं जब आप Magnetic Compass का यूज कर रहे हैं। अब हम पांचवें क्रिटिकल रूल के बारे में बात करते हैं कि अगर हमें एक प्लॉट का North डायरेक्शन लोकेट करना है तो हमें Magnetic Compass को कहां-कहां पे रखना है और उसके पीछे क्या कारण है। देखिए, किसी भी प्लॉट की North डायरेक्शन को लोकेट करने के लिए आपको Magnetic Compass को उस प्लॉट की तीन जगहों पर रखना है। पहला है जो उस प्लॉट का मेन एंट्रेंस है, मेन एंट्रेंस के तुरंत बाहर आपको रख के North मेजर करना है। दूसरा, जो मेन एंट्रेंस के अंदर यानी घर के अंदर मेन एंट्रेंस के पास आपको फ्लोर पे एक लकड़ी के सतह पर रख के North मेजर करना है। और तीसरा, उस प्लॉट का जो सेंटर है उसमें आपको Magnetic Compass रख के North को आपको लोकेट या मेजर करना है। तो हो सकता है कि तीनों की रीडिंग अलग-अलग आए, क्योंकि प्लॉट के आसपास काफ़ी कुछ मैग्नेटिक फील्ड्स की चीज़ें होती हैं जो डिस्टर्ब होती हैं, जैसे कि कोई Electric Pole है, कोई सरिये पड़े हुए हैं। तो उस एरर को दूर करने के लिए हमारे प्लॉट का एग्जैक्ट North आए, एक्यूरेट North आए, हमें तीन जगह पर रख के North को लोकेट करना है या पता करना है। मान लिया आपने मेन एंट्रेंस के बाहर Compass को रख के North लोकेट करा और वो North माइनस सिक्स डिग्री आया, यानी कि वो टिल्टेड है, North स्ट्रेट उसका North नहीं है, वो माइनस सिक्स डिग्री आया। और जब आपने अंदर रख के North को मेजर करा मेन एंट्रेंस के अंदर, तो अगर वो चार डिग्री आया तो हमें दो रीडिंग मिली, बाहर रखने पे छह डिग्री और अंदर रखने पे माइनस फोर। जब आपने सेंटर में रख के North को मेजर करा और अगर उसमें आपको North टिल्टेड फाइव डिग्री मिला, यानी कि माइनस फाइव मिला, तो अब आपको इन तीनों रीडिंग्स का एवरेज निकालना है। जैसे कि सेंटर में हमें पांच मिला, एंट्रेंस के बाहर हमें छह मिला और एंट्रेंस के अंदर हमें चार मिला। तो छह प्लस चार प्लस पांच पंद्रह। इसको जब हम तीन से डिवाइड करेंगे तो हमें जो एवरेज आएगा वो आएगा पांच डिग्री। इसका अर्थ ये हुआ कि इस प्लॉट का जो North है वो माइनस फाइव डिग्री टिल्टेड है। तो ये जो North आया ये परफेक्ट North आया, क्योंकि इस पे हमने तीन जगह पे North को मेजर करा और उसका एवरेज आउट करा। तो ऐसे North में बिल्कुल भी एरर नहीं होती है और ये एक परफेक्ट एक्यूरेट North हमें उस प्लॉट का मिलता है। तो आपको North मेजर करते समय इन बातों का ध्यान रखना है और Magnetic Compass को कैसे यूज करना है, जो उसके बारे में मैंने चार नियम बताए, उनका भी आपको ध्यान रखना है, तभी आपके प्लॉट का जो North आएगा वो परफेक्ट, एक्यूरेट, एरर फ्री, बिना किसी कमी, बिना किसी गलती के आपका परफेक्ट North निकलेगा और उससे जो वास्तु होगा वो भी परफेक्ट ही होगा। तो आप इन बातों को ध्यान रखिए। इस विषय से संबंधित अगर आपके कोई प्रश्न है आप कमेंट बॉक्स में लिखिए, जिससे उसका उत्तर मैं जल्दी से जल्दी दे सकूं। अगले वीडियो में एक नए टॉपिक और इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट के साथ आपसे जुड़ूंगा। थैंक यू, धन्यवाद।
अगर आपको ये जानकारियां उपयोगी लगी तो चैनल को लाइक करें और लाइक आइकन पर प्रेस करें और इस विषय पर अधिक जानकारी के लिए और लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब आइकन प्रेस करके सब्सक्राइब करें।